Welcome friends, आज के वीडियो में हम बनाने वाले हैं saunf ke laddu. इन्हें बनाने के लिए मैंने तकरीबन एक किलो बिल्कुल बारीक वाली सौंफ ली है। इसे हम मिक्सर में बारीक पीस लेंगे और फिर छलनी से इसे अच्छे से छान भी लेंगे ताकि इसमें जो कचरा हो वो बाहर निकल जाए। अब मैंने 500 ग्राम बादाम लिए हैं, इन्हें भी हम मिक्सर में बारीक पीस लेंगे। ये देखिए, मैंने इन्हें पीस लिया है। अब मैंने यहाँ तीन से चार खोपरे लिए हैं, इन्हें भी हम बारीक पीस लेंगे। ये देखिए, इसे भी मैंने बारीक पीस लिया है। अब मैंने लगभग डेढ़ किलो घी लिया है। अब हम इसमें एक किलो आटा डालेंगे। आटा हमने थोड़ा थोड़ा करके दो से तीन बारी में डालना है ताकि हम इसे अच्छे से मिक्स कर सकें। अब हम इसे चलाते हुए अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। saunf ke laddu खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। सौंफ में सोडियम, कार्बोहाइड्रेट, फाइबर और प्रोटीन पाया जाता है। साथ ही कई विटामिन्स भी पाए जाते हैं जो हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। saunf ke laddu pregnancy या प्रेगनेंसी के बाद भी खाए जा सकते हैं। ये माँ और बच्चे दोनों की हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं और सौंफ वज़न कम करने के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। ये देखिए, आटे का कलर जो है वो गोल्डन ब्राउन हो रहा है और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। हमारा जो आटा है वो बिल्कुल पक चुका है। अब हम इसमें सौंफ डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए थोड़ी देर और पकाएंगे। सौंफ डालने के बाद हम इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे, सिर्फ दो से तीन मिनट तक इसे पकाएंगे। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसमें कड़छी चलाते रहेंगे। अब हमने जो ड्राई फ्रूट पीस के रखे थे वो हम इसमें डालेंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें पिसी हुई चीनी डालेंगे और इसे हाथ से अच्छे से मिला लेंगे।
अब आप छोटे या बड़े जैसे आपको पसंद हो उस साइज़ के लड्डू बना सकते हैं। ये देखिए हमारे विंटर स्पेशल healthy और testi saunf ke laddu बनकर बिल्कुल तैयार हैं और इन्हें आप 15 से 20 दिनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं।